हेलो गाइस, मैं Sunil Pareek Indian Tech Classes में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, अपना जो वीडियो चल रहा था वो था डीसी जनित्र, उसके अंदर चार सौ बासठ क्वेश्चन अपने कर चुके हैं और इस वीडियो में जो बात करेंगे चार सौ तिरसठ नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करने वाले हैं। तो वीडियो को आप शुरुआत से लेकर अंत तक पूरा देखना ताकि आप इन क्वेश्चनों को ढंग से समझ सकें और आपके ये क्वेश्चन आगे आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो अपन सीधा चलते हैं क्वेश्चनों पर। तो देखिए, आज का जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है मेरे पास, डीसी मशीन का सीरीज क्षेत्र खाली स्थान से बना होता है। मोटे तार कुछ टर्नों से, पतले तार कुछ टर्नों से, मोटे तार के कई टर्न, पतले तार के कई टर्न। देखिए, पतले तार के कई टर्न होते हैं वो तो होती है शंट वाइंडिंग। कौन सी होती है? Shunt winding. और मोटे तार के कुछ टर्न होते हैं वो कौन सी होती है? Series winding. उत्तर क्या आएगा इसका? ए ऑप्शन। ठीक है, अब बात करता हूँ कि भाई इसका ए ऑप्शन ही इसका क्यों आएगा, क्योंकि वाइंडिंग रहती है सीरीज के अंदर और सीरीज के अंदर पूरी जो लोड करंट होती है, पूरी लोड करंट वो वहन करनी पड़ती है किसको? सीरीज वाइंडिंग को। इसलिए मोटे तार के कम टर्न लगाए जाते हैं ताकि आराम से वो सहन कर सके, वरना वाइंडिंग क्या हो सकती है, जल सकती है और जो जनित्र होता है वो आउटपुट ढंग से दे नहीं पाएगा। ठीक है, उत्तर क्या आएगा इसका? ए ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, डीसी शंट जनित्र में आर्मेचर धारा खाली स्थान के द्वारा ज्ञात की जा सकती है। तो मेरे पास जो डीसी जनित्र में फॉर्मूला होता है ई बराबर वी प्लस यानी कि टर्मिनल की वोल्टेज वी टी, ये टर्मिनल की वोल्टेज होती है, प्लस आई ए आर ए होता है। मुझे पूछा क्या है, आर्मेचर धारा। अगर मुझे यहाँ से आर्मेचर धारा निकालनी पड़े तो ई जी के इधर क्या ले आऊँ, वी टी, और यहाँ पे बचेगा क्या मेरे पास, आई ए आर ए। तो आर ए को रख लेता हूँ, गुणा में कौन है, आई ए, तो सॉरी आई ए रख लेता हूँ और गुणा में कौन है, आर ए, तो आर ए को मैं इधर ले आता हूँ, तो डिवाइड में क्या आ जाएगा, R A, E G minus V बटे आर ए। उत्तर क्या रहेगा, सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, शॉर्ट शंट डीसी जनित्र का सीरीज क्षेत्र खाली स्थान के द्वारा उत्तेजित होता है। शॉर्ट शंट की बात हो रही है तो शॉर्ट शंट कैसा होगा, इस प्रकार, यहाँ पे आर्मेचर रहेगा और यहाँ पे कौन सी वाइंडिंग रही, फील्ड वाइंडिंग सीरीज वाली। तो ये हो गया शॉर्ट शंट। शॉर्ट शंट वो जनित्र होता है जो शंट वाइंडिंग के समानांतर में केवल और केवल आर्मेचर होता है, वो कौन सा होता है, शॉर्ट शंट। अगर सीरीज वाली वाइंडिंग इस यहाँ पर आ जाए तो हो जाएगा लॉन्ग शंट। अब लोड मान के चलिए जो सीरीज वाली वाइंडिंग है वो कौन सी करंट लेगी, जो लोड करंट लेगा, क्योंकि लोड और सीरीज वाली वाइंडिंग दोनों सीरीज में होती हैं। लोड की करंट बराबर क्या होगी, सीरीज की करंट। उत्तर क्या रहेगा इसका, सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन क्या है, डीसी जनित्र के क्षेत्र उत्तेजन में बढ़ोतरी के साथ इसका उत्पादित ईएमएफ, यानी कि लोड बढ़ रहा है मेरे पास, सॉरी क्षेत्र की उत्तेजना यानी कि आईएफ बढ़ रही है, फील्ड की करंट बढ़ेगी, इसका मतलब फील्ड का फ्लक्स बढ़ेगा। और अगर फील्ड का फ्लक्स बढ़ गया तो ई बराबर क्या होता है, phi Z N P divide by साठ ए। क्या होता है, phi Z N P divide by साठ ए। अगर फ्लक्स बढ़ गया तो ई एम एफ का मान बढ़ जाएगा। उत्तर क्या आएगा इसका, ए ऑप्शन, बढ़ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है, सौ उत्तेजित डीसी जनित्र के ओसीसी के निचले सिरे पर थोड़ा सा वक्रता का कारण क्या होता है। मेरे पास कोई भी जनित्र होता है वो ईएमएफ का क्या करता है, उत्पादन। वो कभी भी जीरो से स्टार्ट नहीं होता, वो कहाँ से होता है, थोड़ा सा ऊपर से। इसके ऊपर से होने का रीजन क्या है ये पूछा गया है। ऊपर से होने का रीजन ये है कि उसके अंदर थोड़ी सी क्या रहती है, रेजिड्यूल मैग्नेट। तो उत्तर क्या आएगा इसका, बी ऑप्शन, रेजिड्यूल मैग्नेट। इसकी वजह से ये वाला वक्र जीरो से स्टार्ट नहीं होकर कहाँ से स्टार्ट होता है, थोड़ा सा ऊपर से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, भार में बढ़ोतरी के कारण डीसी जनित्र की गति में गिरावट खाली स्थान के द्वारा ठीक की जा सकती है। यानी लोड बढ़ा, लोड बढ़ने की वजह से जो मेरे पास जनित्र था उसकी गति में क्या आ गई, कमी। अब उस कमी को पूर्ति कैसे कर सकता हूँ, अगर मैं जिस भी माध्यम से उसको घुमा रहा हूँ अगर उसकी गति बढ़ा दूँ तो जनित्र मेरे पास क्या हो जाएगा, ज़्यादा घूमने लगेगा। यानी कि प्राइम मूवर के माध्यम से मैं गति को बढ़ा सकता हूँ। उत्तर क्या रहेगा इसका, डी ऑप्शन। और तो इनमें कोई उत्तर ही नहीं आ सकता। तो ऑप्शन आप सारे देख लेना एक बार, जो मैं उत्तर बता रहा हूँ वो सीधे सीधे उत्तर हैं जो आपको बिल्कुल भी कन्फ्यूज करने वाले नहीं हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, एक जनित्र खाली स्थान के कारण रेजिड्यूल मैग्नेट खत्म कर सकता है। यानी मेरे पास कोई भी जनित्र के अंदर रेजिड्यूल मैग्नेट है वो खत्म कौन सी रीजन की वजह से हो सकती है, तापमान की वजह से, कंपन की वजह से, अति उत्तेजना की वजह से। अगर सी वाली बात हो जाए, ये वाला ऑप्शन आ जाए तो यहाँ पर केवल और केवल मैग्नेट बढ़ेगी ना कि खत्म होगी। और कंपन होगा तो जनित्र की बॉडी खराब हो सकती है, नट बोल्ट ढीले हो सकते हैं, पर मैग्नेट से इसका कोई लेना देना नहीं होता। यानी तापमान से चुंबक क्या हो सकती है, खत्म हो सकती है। तो जिस तापमान के नीचे चुंबक रहती है और जिस तापमान के ऊपर अनुचुंबक बन जाती है उसको कहते हैं क्यूरी ताप। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, डीसी जनित्र में रेजिड्यूल मैग्नेट खाली स्थान के क्रम में होती है। यानी कोई भी जनित्र होता है उसके अंदर जो रेजिड्यूल मैग्नेट रहती है वो कितनी होती है, उसका मान होता है लगभग दो से पाँच परसेंट। कितना होता है, दो से पाँच परसेंट। तो इसके अंदर कौन सा ऑप्शन आएगा, ए ऑप्शन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन क्या है, स्व उत्तेजित जनित्र की तुलना में एक अलग से उत्तेजित जनित्र, यानी मेरे पास जो सेल्फ एक्साइटेड डीसी जनित्र होता है उसकी अपेक्षा सेपरेटली वाले में क्या लाभ होता है, अधिक विश्वसनीय होता है, सही बात है, बढ़िया होता है भाई। मेरे पास जो वोल्टेज आएगी या उसका आउटपुट जो रहेगा, कुछ भी होगा जो लोड वहन करेगा, वो सब कुछ क्या होगा, अलग से मामला होगा, इसकी वजह से वो बढ़िया होता है जनित्र। तो ये बात तो सही है इसकी। अच्छे वोल्टेज विनियमन, यानी कि नो लोड से लेके फुल लोड तक वोल्टेज इसमें चेंज नहीं होती, लगभग क्या देता है, ये नियत वोल्टेज देता है। अगला कौन सा है, ये भी सही बात है। उत्तेजन धारा भार अभिलक्षण पे डिपेंड नहीं करती, तो सही बात है, भार पे डिपेंड नहीं करती, क्योंकि मैं जो वहाँ पे उत्तेजन धारा है वो मैं कोई अलग से स्रोत लगाकर, जैसे बैटरी हो गई या अलग से कोई डीसी सप्लाई होगी, उनके माध्यम से घटा या बढ़ा सकता हूँ। तो सभी विशेषताएं किसके अंदर होती हैं, सेपरेटली के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, एक अलग से उत्तेजित डीसी जनित्र में क्षेत्र धारा के निश्चित मान के लिए खुला परिपथ वोल्टेज क्या है, ई नोट। ई नोट बोले तो मतलब शून्य वोल्टेज। यदि क्षेत्र धारा आधी कर दी जाए तो खुला परिपथ वोल्टेज क्या हो जाएगी, यानी पहले ई नोट वोल्टेज थी और फील्ड की जो करंट थी मैंने क्या कर दी, आधी। अब फील्ड की करंट आधी करूँ, फ्लक्स भी क्या हो जाएगा, आधा। तो ऑप्शन देख लेते हैं पहले, देखिए ऑप्शन ई नोट का आधा हो जाएगा, ई नोट का जो आधा होगा उसके पे थोड़ा कम रहेगा, यानी कि मान के चलिए पहले उसके अंदर दस वोल्टेज पैदा हो रही थी और करंट आधी की, या तो वो आधा हो जाएगा, कितना आएगा पाँच, या वो दस बटे दो कितना आ गया, पाँच से भी कम आएगा। दू, दूसरा ऑप्शन ये बोल रहा है। जो तीसरा ऑप्शन है वो क्या है, ई नोट का आधा या ई नोट के आधे की अपेक्षा थोड़ा ज़्यादा, या तो वो आधा होगा पाँच होगा या पाँच से थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है। अगला अगला ऑप्शन कौन सा है, ई नोट का दुगना, यानी कि दस का दुगना बीस हो सकता है। तो देखिए अगर मेरे पास सेपरेटली वाला, अगर ये बात होती किसके लिए, अपन सामान्य जनित्रों के लिए, तब तो हो जाता आधा, कितना होता आधा। पर यहाँ पे बात किसकी है, सेपरेटली। अगर सेपरेटली डीसी जनित्र आ गया तो लोड बढ़ने की वजह से वहाँ पे जो करंट का मान मैंने आधा किया है तो फ्लक्स आधा होगा, आधी तो हो जाएगी वोल्टेज, ये बात कन्फर्म है। पर आधी से कभी कभी थोड़ी ज़्यादा रह जाती है, क्योंकि वहाँ पे क्या है वो सेपरेटली वाला है तो वो करंट ले लेता है बैटरी से, बैटरी पे उसका प्रभाव नहीं पड़ता। पर मेरे पास अगर सौ वाले होते तो उन पे प्रभाव पड़ता, और या तो उसका आधा होता या आधे से भी कम होता सौ वाले का, और सेपरेटली वाले का या तो आधा या आधे से थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। उत्तर क्या आएगा इसका, सी ऑप्शन आएगा। और अगर सौ वाले की बात आती है तो कौन सा आता, बी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए, निर्धारित आरपीएम तथा शून्य भार पर चल रही डीसी सीरीज जनित्र के सिरों पर वोल्टेज होगा। लोड कौन सा? शून्य लोड। तो शून्य लोड पे तो बहुत ही कम वोल्टेज होती है। उत्तर क्या आएगा? सी ऑप्शन आएगा इसका। बहुत बार करवा भी चुका हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्या है? एक डीसी सीरीज generator को डाइवर्टर के साथ लगाया गया है। यह निर्धारित धारा दे रही है। यदि डाइवर्टर स्विच का खुल जाए तो सिरा वोल्टेज क्या होगी? पहले डाइवर्टर बता दूं, डाइवर्टर होता क्या है? डाइवर्टर होता है करंट को डाइवर्ट करने वाला। ऐसा मान लीजिए ये मेरे पास क्या कोई सीरीज generator, ठीक है, यहाँ पे मैंने क्या लगा लगा रखा है कोई डाइवर्टर, वो जो करंट कहाँ से जा रही है? यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे इसके पास जाने वाली करंट थोड़ी कम है अभी। अगर मैं ये डाइवर्टर क्या कर दूँ, ओपन कर दूँ यहाँ से, तो पूरी पूरी करंट कहाँ से जाएगी? सीरीज से। अगर सीरीज से करंट गई, इसका मतलब सीरीज का फ्लक्स का मान बढ़ गया। अगर फ्लक्स बढ़ेगा तो वोल्टेज का मान बढ़ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है? एक चार पोल 25 किलोवाट 200 वोल्टेज तरंग वाउंड डीसी generator में समानांतर पथ कितने होंगे? देखिए मेरे पास समानांतर पथ में धारा कितनी होगी ये बात है। तो वाइंडिंग कौन सी है? तरंग वाइंडिंग। तरंग के अंदर समानांतर पथ कितने होते हैं? दो, यानी एक रास्ता इधर होगा तो एक रास्ता इधर, तो टोटल रास्ते कितने होंगे? दो। और यहाँ पे जो करंट है, पहले करंट निकाल लेता हूँ, पावर कितनी है? पच्चीस हजार बट्टे वोल्टेज कितने हैं? दो सौ, यानी कि पी बट्टे वी। तो पावर कितनी आ गई, सॉरी करंट कितनी आ गई? एक सौ पच्चीस एम्पियर। कितनी आ गई? एक सौ पच्चीस। तो इन दोनों में जाने वाली करंट का योग कितना रहेगा? एक सौ पच्चीस रहेगा। अब इसके अंदर भी एक सौ पच्चीस में अगर दो का भाग दे दूं तो मेरे पास कितना? बासठ पॉइंट पाँच। इसके अंदर भी बासठ पॉइंट पाँच। इसका मतलब बासठ पॉइंट पाँच इसमें जाएगी, बासठ पॉइंट पाँच इसमें जाएगी। जो टोटल करंट होगी वो कितनी होगी? एक सौ पच्चीस एम्पियर। उत्तर क्या रहेगा इसका? ए ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है? एक डीसी शंट generator 200 वोल्टेज पर 1.8 किलोवाट भार को आपूर्ति कर रहा है। इसका आर्मेचर और क्षेत्र प्रतिरोध क्रमशः पॉइंट चार और 200 ओम है। उत्पन्न ईएमएफ बताइए। तो ईजी बराबर क्या होता है? V plus I A R A, ठीक है। अब सबसे पहले मुझे क्या करना है, जो आर्मेचर के अंदर ड्रॉपेज हो रही है, क्या हो रही है आर्मेचर के अंदर ड्रॉपेज, अगर वो मैं निकाल लूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगी?
मैं जोड़ दूंगा टोटल ईजी जोड़ दूंगा, वी के अंदर आई ए आर जोड़ दूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा टोटल ईजी। आई ए कैसे निकलेगी, तो सबसे पहले मैं टोटल करंट निकालता हूँ। तो लोड के पास पावर कितनी है, एक पॉइंट आठ यानी अट्ठारह सौ वाट, कितनी है अट्ठारह सौ वाट, और वोल्टेज कितनी है दो सौ, तो टोटल करंट लोड की कितनी आ गई नौ एम्पियर। और शंट की करंट की बात करूँ, शंट का प्रतिरोध कितना है दो सौ ओम, और शंट की वोल्टेज दो सौ, तो शंट की करंट कितनी आ गई दो सौ बट्टे दो सौ यानी एक एम्पियर। तो टोटल करंट कितनी आई होगी आर्मेचर से दस एम्पियर, यानी कि वी का मान कितना है मेरे पास दो सौ प्लस आई ए का मान कितना आ गया मेरे पास दस इंटू आर ए का मान कितना है पॉइंट चार, पॉइंट चार को दस से गुणा करो कितना आ जाएगा चार, तो दो सौ प्लस चार कितने हो जाएंगे दो सौ चार। उत्तर क्या रहेगा इसका सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, डीसी शंट जनित्र के स्व उत्तेजन के लिए संतुष्ट होने की स्थिति है कि वहाँ क्षेत्र चुंबक में कुछ रेजिडुअल मैग्नेट होना चाहिए, यह उचित दिशा में होना चाहिए और पार्श्व पथ क्षेत्र यानी शंट फील्ड प्रतिरोध क्या होना चाहिए उसका। तो स-, मैं, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, जो शंट फील्ड प्रतिरोध है वो क्रांतिक प्रतिरोध से क्या होना चाहिए कम। शंट फील्ड प्रतिरोध क्या होना चाहिए क्रांतिक प्रतिरोध से कम होना चाहिए, तभी जनित्र क्या बनाएगा ईएमएफ बना पाएगा। तो ऑप्शन देख लेते हैं एक बार। ऑप्शन क्या है, क्रांति क्षेत्र प्रतिरोध से ऊपर, गलत बात है। क्रांति क्षेत्र प्रतिरोध के समान, ये भी गलत बात है। आर्मेचर प्रतिरोध से कम, ये भी गलत बात है। क्रांति क्षेत्र प्रतिरोध की अपेक्षा कम होना चाहिए, उत्तर क्या रहेगा इसका डी ऑप्शन। ठीक है, तो क्षेत्र प्रतिरोध क्रांतिक से नीचे रहेगा तभी क्या बनाएगा ईएमएफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, एक शंट जनित्र में आठ सौ आरपीएम की गति पर दो सौ ओम का क्रांतिक क्षेत्र प्रतिरोध है। यदि जनित्र की गति एक हज़ार आरपीएम तक बढ़ जाती है तो जनित्र के क्रांतिक क्षेत्र प्रतिरोध में क्या परिवर्तन आएगा। तो मैं आपको पिछले बार क्वेश्चन में ये बात बताई भी थी कि क्रांतिक प्रतिरोध गति पे डिपेंड करता है, यानी गति की क्या होता है समानुपाती। तो एन समानुपाती पहले वाला क्रांतिक प्रतिरोध एन वन समानुपाती आर एफ वन, दूसरा क्या हो गया एन टू समानुपाती आर एफ टू, यानी कि पहले वाला क्रांतिक प्रतिरोध समानुपात किसके एन के, दूसरे वाला इसके, तो भाग दे देता हूँ। देखिए मुझे पूछा क्या क्षेत्र प्रतिरोध में क्या परिवर्तन आएगा, तो सेकंड वाला पूछा है तो मुझे निकालना क्या R F two, R F two बराबर मुझे निकालना क्या है आर एफ टू निकालना है। तो ये काम करता हूँ आर एफ टू को इधर ले आता हूँ, तो आएगा क्या मेरे पास R F one into N two बटे N one. R F one का मान कितना है दो सौ इंटू एन टू का मान कितना है? एक हज़ार बटे एन वन का मान कितना है? आठ सौ। काट दूँ तो कितना आ जाएगा? चार पाँच दो सौ पचास। कितना आ गया? दो सौ पचास। उत्तर क्या रहेगा इसका? सी ऑप्शन। निकाल लेना आप, तो फॉर्मूला ये रहेगा इसका, ठीक है। तो दो सौ पचास आएगा उसका उत्तर, ये मैंने बता भी दिया। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है आपको तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्या है? डीसी शंट generator में वोल्टेज बढ़ाना सामान्यतः प्रतिबंधित किया जाता है। यानी मेरे पास कोई शंट generator है, उसमें जो वोल्टेज बढ़ रही है वो किसके माध्यम से कंट्रोल की जाती है ताकि वोल्टेज ज़्यादा नहीं बढ़ पाए, ठीक है। ये किसके माध्यम से कंट्रोल किया जाता है? तापमान से कोई प्रभाव नहीं पड़ता, विद्युत रोधन से भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। उत्तर क्या है इसका? सी ऑप्शन। यानी जो पोल लगाए गए हैं उनके अंदर जो पोल कोर है वो संतृप्त हो जाए, उसके बाद में मैग्नेट मैग्नेट बनेगी नहीं, तो ई एम एफ भी ज़्यादा नहीं बन पाएगा। कंट्रोल किसके माध्यम से होता है? पोलों के माध्यम से। यानी लोहे का संतृप्त होना ही क्या है, जो वोल्टेज बढ़ाना है उनको प्रतिबंधित कर देता है। उत्तर क्या आएगा इसका? सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है? डीसी generator के चुंबकीय अभिलक्षण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्षेत्र धारा के साथ क्षेत्र फ्लक्स का परिवर्तन प्रदर्शित करता है। यानी चुंबकीय अभिलक्षण बोलते हैं, चुंबकीय अभिलक्षण बोलते हैं ओसीसी वक्र को। किसको बोलते हैं? ओपन सर्किट वाले को। तो क्षेत्र धारा होती है और क्षेत्र फ्लक्स भी होता है उस टाइम। इसका मतलब ये बात तो इसकी क्या है? सही है। अगला ऑप्शन क्या है? क्षेत्र धारा के साथ खुला परिपथ सिरा वोल्टेज का परिवर्तन गति से स्वतंत्र होता है। नहीं होता, नहीं होता, ठीक है। मतलब गति चेंज होगी तो वहां पे चेंज हो जाएगा। अगला ऑप्शन क्या है? यह शून्य से निर्धारित क्षेत्र धारा तक अरेखीय होता है। नहीं होता, अरेखीय कभी नहीं होता, वो हमेशा सीधी रेखा आएगा, ये बात ध्यान रखना। अगला ऑप्शन क्या है? यह दिए गए गति पर क्रांति क्षेत्र प्रतिरोध ज्ञात करने में सहायता करता है। इसका मतलब ये ऑप्शन भी इसका क्या है? सही, क्योंकि वोल्टेज तभी बढ़ा पाएगा जब क्रांति प्रतिरोध से नीचे रहेगा। इसका मतलब अपने पता कैसे लग जाएगा, वहां पे क्रांतिक प्रतिरोध का पता लग जाएगा। यह सदैव मूल बिंदु से शुरू होता है, कभी नहीं होता। ये थोड़ा सा ऊपर से स्टार्ट होता है यहाँ से, ठीक है, मूल बिंदु से कभी भी स्टार्ट नहीं होता। तो इसके सही कौन कौन से? एक और चार। ऑप्शन देख लेते हैं एक बार।
तो उत्तर क्या रहेगा इसका? एक और चार इसके अंदर है, उत्तर क्या रहेगा? ए ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक डीसी मशीन के लिए निम्नलिखित तथ्यों में से इंटरपोल आर्मेचर प्रतिरोध, आर्मेचर क्षेत्र धारा में कमी, आर्मेचर प्रतिक्रिया प्रभाव। तो शंट generator में सीरा वोल्टेज में कमी के लिए कौन जिम्मेदार है? बात कीजिए शंट की, तो इंटरपोल कभी भी टर्मिनल वोल्टेज को कम नहीं करते हैं। किसके अंदर? शंट के अंदर। वो हमेशा मतलब जो वोल्टेज होते हैं वो बढ़ाने का काम करते हैं, तो कमी नहीं करते। आर्मेचर प्रतिरोध कम कर सकता है, अगर आर्मेचर का प्रतिरोध ज़्यादा रहा तो आई ए आर क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, तो टर्मिनल वोल्टेज क्या हो सकती है? कम हो सकती है। आर्मेचर नहीं करता, आर्मेचर प्रतिरोध करता है। तो दो से इसका तीन गलत है, एक भी क्या इसका गलत है। क्षेत्र धारा में कमी, अगर फील्ड की तरफ करंट कम जाएगी तो फ्लक्स कम बढ़ेगा, अगर फ्लक्स कम बढ़ा इसका मतलब वहां पे जो ई एम पैदा होगा वो भी क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा, क्योंकि समानुपाती होता है। तो ये भी इसका क्या सही है। आर्मेचर प्रतिक्रिया प्रभाव, क्योंकि आर्मेचर प्रतिक्रिया होगी तो बात वहां पे क्या हो, पैदा हो जाएगा? विचुंबकीय प्रभाव। और विचुंबकीय प्रभाव पैदा होगा इसका मतलब आउटपुट वोल्टेज क्या हो जाएगी? घट जाएगी। उत्तर क्या है? ये दो चार पाँच ये क्या सही है, तो उत्तर क्या रहेगा इसका? डी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन क्या है? डीसी generator का आंतरिक अभिलक्षण खाली स्थान के बीच में संबंध बताता है। आंतरिक बोले तो आर्मेचर, आर्मेचर की वोल्टेज और आर्मेचर की करंट, इनके मध्य बताएगा। आर्मेचर, आर्मेचर धारा, आर्मेचर प्रतिक्रिया के बाद उत्पन्न वोल्टेज, उत्तर क्या आएगा? ए ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है? डीसी शंट generator का कौन सा अभिलक्षण नीचे दिखाया गया है? ऑप्शन देख लेते हैं। आंतरिक अभिलक्षण, बाह्य अभिलक्षण, खुला परिपथ अभिलक्षण, चुंबकीय अभिलक्षण। जो भी डायग्राम दिखाया गया था वो बाहरी अभिलक्षण का था, यानी कि वी और आई एल का, इनके मध्य दिखाया गया था। ठीक है, अगला अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं। एक आदर्श dc generator का विनियमन खाली स्थान प्रतिशत होता है, यानी कि मेरे पास एक आदर्श dc generator है, उसका विनियमन क्या होना चाहिए? जीरो होना चाहिए, क्योंकि V N L minus V F L बटे वी एफ एल होता है। तो नो लोड से फुल लोड तक वोल्टेज में परिवर्तन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, वो बढ़िया dc generator हो सकता है। उत्तर क्या रहेगा इसका? ए ऑप्शन। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में अपनी यहीं तक बात करेंगे। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो आपको, अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो लाइक करना, share करना और साथ ही हमारे channel को भी subscribe कर लेना। तो मिलते हैं अपन कुछ नए क्वेश्चनों के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।